MBA चायवाला। प्रफुल्ल बिल्लोर को लोग MBA चायवाला के नाम से जानते हैं। उन्होंने बहुत कम उम्र में सफलता हासिल की। उन्होंने अपनी सफलता की नींव छोटे छोटे कदम बढ़ाकर रखी। इस सफ़र में उन्हें बहुत कुछ सुनना भी पड़ा और सहना भी, लेकिन वह बढ़ते गए। फिर 24 साल में चाय बेचकर करोड़पति बने। हमेशा से करना चाहते थे MBA. प्रफुल्ल बिल्लोर हमेशा से MBA करना चाहते थे, लेकिन कई प्रयासों के बाद भी कैट निकाल पाने में सफल नहीं हुए। इसके लिए उन्होंने काफ़ी मेहनत भी की। इस बात से वह काफ़ी उदास भी हुए। इसके बाद उन्होंने अलग अलग शहरों में कुछ नया खोज शुरू किया। इसके लिए चेन्नई, मुंबई, हैदराबाद जैसे शहरों में गए। उन्हें कुछ ढंग का आइडिया नहीं आ रहा था। मैकडोनाल्ड में की नौकरी। प्रफुल्ल बिल्लोर ने फिर अहमदाबाद में मैकडोनाल्ड डिलीवरी बॉय की नौकरी शुरू की। यहाँ उन्हें करीब एक घंटे के सैंतीस रुपये मिलते थे। कुछ दिन बाद उनका प्रमोशन हो गया। वह प्रमोट होकर वेटर बन गए। नौकरी करते हुए दिमाग में आई बात। जॉब करते हुए प्रफुल्ल के दिमाग में एक बात आई। उन्होंने सोचा कि जब विदेशी कंपनियाँ हमारे देश में बर्गर बेचकर इतना ज़्यादा कमा सकती हैं तो क्यों ना वह भी अपना खुद का कोई प्रोडक्ट चुने जो पूरे देश को कनेक्ट करता हो। काफ़ी दिमाग चलाने के बाद वह इस नतीजे पर पहुँचे कि सिर्फ चाय है जो हर जगह कॉमन है। नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट, हर जगह हर कोई इसे पीता है। कैफ़े शुरू करने को नहीं थे पैसे। इसके बाद प्रफुल्ल अपना कैफ़े शुरू करना चाहते थे, लेकिन इसके लिए पैसे नहीं थे, तो उन्होंने सोचा क्यों ना छोटी शुरुआत ही की जाए। इसके बाद उन्होंने चाय का स्टॉल लगाने का फैसला किया। इसके लिए भी उन्हें बर्तन, स्टॉल और दूसरी चीज़ों की ज़रूरत थी। उन्होंने झूठ बोलकर पिता से इसके लिए पैसे लिए। अंग्रेजी में बात कर बेचते थे चाय। प्रफुल्ल सुबह नौ बजे से शाम छः बजे तक मैकडोनाल्ड में काम करते थे। वापस आने के बाद शाम को सात से ग्यारह तक चाय बेचते थे। उनके चाय बेचने का तरीका दूसरों से अलग था। ग्राहकों से वह अंग्रेजी में बात करते थे। इसकी वजह से वह लोगों की नज़रों में आने लगे। जब वह अपने चाय के खोपचे से अच्छे पैसे कमाने लगे तो उन्होंने नौकरी छोड़ दी। चिढ़न का हुए शिकार। इस दौरान प्रफुल्ल ने एक लोकल कॉलेज में एडमिशन ले लिया। कॉलेज में उन्होंने देखा कि छात्र अपना काफ़ी समय बेकार कर रहे हैं, फ्यूचर पर उनका कोई ध्यान नहीं था। यह देख प्रफुल्ल ने अपने बिजनेस पर फोकस किया, उसे और बढ़ाने की कोशिश की। जब सब कुछ ठीक चल रहा था तो वह चिढ़न का शिकार हुए। आसपास के दुकान वालों ने उनकी दुकान बंद करवा दी। नहीं मानी हार। प्रफुल्ल ने इसके बाद अहमदाबाद में जगह तलाशना शुरू किया। उन्होंने हॉस्पिटल के सामने एक जगह किराए पर ली। इसके लिए उन्हें दस हज़ार रुपये हर महीने देने पड़ते थे। नए स्टॉल का नाम रखा MBA चायवाला। इसका पूरा नाम था मिस्टर बिल्लोर अहमदाबाद चायवाला। धीरे धीरे उनका कारोबार इतना बड़ा हो गया कि आज इसका टर्नओवर करोड़ों में है।